इस वीडियो में करेंगे class 10th exercise 12.3 question 8। Figure depicts a racing track whose left and right ends are semi circular. यहाँ पे एक फिगर गिवन है रेसिंग ट्रैक का, जिसकी लेफ्ट और राइट साइड सेमी सर्कुलर दे रखी हैं। आपने रेसिंग ट्रैक देखे होंगे, कुछ इसी तरीके के होते हैं। इसके अंदर क्या डायमेंशन गिवन है? The distance between the two inner parallel line segment is 60 metre. यहाँ पे क्या कहा है, जो इनर दो पैरेलल लाइंस हैं उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो 60 मीटर हमें गिवन है। And they are each 106 metre long, और उनकी जो लेंथ है ए से बी या फिर डी से सी वो 106 मीटर दे रखी है। If the track is 10 metre wide, और जो ट्रैक की विड्थ है वो 10 मीटर है। फाइंड फर्स्ट पार्ट क्या फाइंड करना है, the distance around the track along its inner edge. अगर अंदर अंदर से अगर डिस्टेंस अगर मेजर किया जाए ट्रैक का तो वो क्या होगा। इसका मतलब क्या है, इनर पेरीमीटर हमने इस ग्राउंड का फाइंड आउट करना है। पहला तो ये फाइंड आउट करेंगे। दूसरा पॉइंट क्या है, the area of the track, जो ब्लू कलर का रीजन हमें दिखाई दे रहा है उसका एरिया हमने फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट पे चलेंगे। क्या है यहाँ पे, the distance around the track along its inner edge. अंदर से जो ट्रैक की लेंथ है, जो डिस्टेंस है ट्रैक का, वो फाइंड आउट करना है। अब देखो यहां पे क्या होगा, distance around inner edge, distance around inner edge, inner edge मतलब अंदर से जो डिस्टेंस होगा इसका ट्रैक का वो क्या होगा। सबसे पहले ध्यान से देखो, यहां से स्टार्ट कर लिया हमने, मान लिया ई से एफ, ई एफ हो जाएगा लेंथ, फिर प्लस में इसके अपोजिट आ जाओ एच जी हो जाएगा। उसके बाद क्या बच गया हमारा ई पी एच, ये क्या है, एक आर्क है, तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, आर्क ई पी एच। फिर प्लस में राइट साइड पे आ जाओ एफ आर जी, ये भी क्या है, एक आर्क है, तो यहां पे लिखेंगे आर्क एफ आर जी। इन सभी को ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, distance around the track along its inner edge. अब ई एफ की लेंथ देखो क्या है, 106 मीटर, तो 106 प्लस में एच जी देखो ये भी 106 का है तो 106 प्लस में आर्क ऑफ EPH, EPH क्या है, एक सर्कुलर आर्क है और हाफ सर्कल बना हुआ है, तो हाफ सर्कल का पेरीमीटर क्या होता है हमारा, पाई आर, तो यहां पे लिखेंगे पाई आर. यहां पे भी प्लस में आर्क FRG, right side जो सेमी सर्कल है उसका भी क्या होगा, पाई आर होगा।
इतनी बात समझ में आ गई। इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। 106 और 106 कितना हो गया हमारा 212 और प्लस में 2 पाई are, 2 multiply pi की वैल्यू 22/7 और मल्टीप्लाई बाय रेडियस। अब हमें रेडियस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि यहाँ पे रेडियस कितना होगा। अब रेडियस फाइंड आउट करने के लिए थोड़ा सा माइंड यूज करना है। यहाँ पे देखो हमारी जो विड्थ दे रखी है, जो पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस दे रखा है वो 60 मीटर दे रखा है। इसका मतलब ई से एच ये क्या है हमारा 60 मीटर। हमें क्या चाहिए, ई से ओ, ये हमारा रेडियस कहलाएगा, तो 60 का हाफ कितना हो जाएगा, ये भी 30 मीटर और ये भी क्या हो जाएगा हमारा 30 मीटर हो जाएगा। मतलब P से O तक जो रेडियस हो गया हमारा ये कितना आ गया 30, और जो ये वेट दे रखी है ये कितनी है हमारी 10। इसको आगे फर्दर सेकंड पार्ट में यूज करेंगे तो रेडियस कितना हो गया हमारा यहाँ पे 30 मीटर, तो उसको पुट करेंगे यहाँ पे, तो रेडियस की वैल्यू आ गई हमारे पास 30। इसको सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ गया 212 प्लस 22 की और 2 की मल्टीप्लाई करेंगे 44, और 44 की 30 से मल्टीप्लाई करेंगे 1320 और डिवाइड बाय 7, इसके अपॉन में 1 मान लेंगे, एलसीएम लेंगे कितना आ गया 7, 212 की 7 से मल्टीप्लाई करेंगे 7 2 जा 4, ये आ गया 1484। फिर प्लस में यहाँ पे क्या आ जाएगा 1320, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया 2804 डिवाइड बाय 7 मीटर। तो टोटल जो डिस्टेंस आ गया अलोंग the inner edge वो आ गया मेरे पास 2804 बाय 7 मीटर। इसको फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखना चाहते हो तो इसको डिवाइड करके लिख सकते हैं, अदरवाइज ये भी करेक्ट है। अब देखते हैं सेकंड पार्ट क्या है, the area of the track. हमें क्या करना है, area of the track find out करना है, जो ब्लू रीजन है उसका एरिया क्या होगा। अब सेकंड पार्ट देखो क्या है, area of the track. Area of track, ये बिल्कुल ध्यान से समझना है आपने, किसके इक्वल होगा, देखो ध्यान से। हमारे पास जो है ABCD एक तरीके से आउटर रेक्टेंगल है, राइट और लेफ्ट के सेमी सर्कुलर पोर्शन को आप भूल जाओ। ABCD इसका एरिया अगर मैं निकालता हूं तो ब्लू कलर का रीजन भी और बीच का जो व्हाइट कलर का रीजन है वो सारा इंक्लूड हो जाएगा। तो यहां पे क्या लिखूंगा मैं, area of ABCD, ABCD, इसमें से अगर मैं माइनस कर दूं एरिया ऑफ अंदर वाला EFGH, EFGH, तो ध्यान से देखो अगर मैं ABCD में से EFGH subtract कर दूं तो मेरे पास ये ब्लू कलर का रीजन बच जाएगा, ये वाला रीजन आ जाएगा और यहां से ये वाला रीजन भी मेरे पास क्या आ जाएगा, बीच का फाइंड आउट हो जाएगा। अब हमारे पास क्या रह गया, लेफ्ट जो ब्लू आर्क है और राइट जो ब्लू आर्क है इनका एरिया, उसका कैसे निकलेगा। यहां पे ध्यान से देखो, आर्क जो है आउटर आर्क AQD क्या है, एरिया ऑफ arc AQD minus कर दूं अगर area of inner arc EPH, फिर क्या करूं मैं, प्लस राइट साइड आ जाओ, area of BSC, area of arc BSC minus कर दूं FRG, area of arc FRG। समझ में आ गई? अगर देखो यहां पे आ जाओ AQD, ये आउटर आर्क में से अगर मैं EPH ये अंदर वाला व्हाइट वाला सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास ये ब्लू कलर का एरिया आ जाएगा। सिमिलरली हम राइट साइड करेंगे, BSC क्या है, आउटर आर्क है, जिससे हमारा क्या आ जाएगा, B से C से लेके B से C तक और BSC ये पूरा का पूरा एरिया आ जाएगा हाफ सर्कल का, और इसके अंदर से मैं ERG white वाला सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो ब्लू कलर का रीजन बच जाएगा। वही किया है हमने। अब इसके अंदर वैल्यूज पुट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे एरिया ऑफ ABCD, ABCD इसकी लेंथ कितनी है, 106 दे रखी है। चौड़ाई विड्थ की बात करें तो क्या होगा, बीच में तो 60 मीटर है, 10 मीटर का ट्रैक ऊपर है, 10 मीटर का नीचे है, तो 10 और 10 क्या हो गया 20 और 60 80 मीटर विड्थ हो गई। तो एरिया ऑफ ABCD क्या आ जाएगा, 106 मल्टीप्लाई बाय 80। फिर माइनस करेंगे एरिया ऑफ EFGH, EFGH अंदर वाला व्हाइट वाला एरिया, लेंथ तो हमारी कितनी रहेगी 106 और विड्थ कितनी हो गई अब 60 मीटर। आगे आओ, इससे आगे प्लस में एरिया ऑफ आर्क AQD, AQD इस आर्क का एरिया किसके इक्वल होगा, हाफ पाई are square, तो 1/2 पाई की वैल्यू 22/7 मल्टीप्लाई बाय रेडियस का स्क्वायर। अब रेडियस देखो ये कितना है यहाँ पे Q से लेके O तक 30, तो ये हमारा PO है, 30 प्लस 10 करेंगे तो टोटल जो आउटर रेडियस हो गया वो कितना हो गया बच्चों 40, तो 40 का स्क्वायर। इसमें से माइनस करना है हमें किसको, एरिया ऑफ EPH, EPH अंदर वाले सर्कल का, तो 1/2 मल्टीप्लाई 22/7 और इनर रेडियस कितना है हमारा 30, तो 30 का स्क्वायर। फिर आ जाओ लास्ट राइट साइड, प्लस में एरिया ऑफ आर्क BSC, इस साइड भी सेम यही होगा, 1/2 मल्टीप्लाई 22/7 और मल्टीप्लाई 40 का स्क्वायर। फिर माइनस करेंगे ये अंदर वाला ERG white वाला एरिया, तो वो किसके इक्वल होगा 1/2 मल्टीप्लाई 22/7 और मल्टीप्लाई 30 का स्क्वायर। अब मेन बात आती है इसको सिंप्लीफाई करने की, बड़े ध्यान से करेंगे। यहां पे देखो इन टू टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है, 106 कॉमन आ गया, अंदर क्या बच गया मेरे पास 80 माइनस 60।
ये टर्म तो हो गई सिंप्लीफाई। फिर प्लस में यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो टर्म है 1/2 मल्टीप्लाई 22/7 इंटू 40 का स्क्वायर, और ये वाली टर्म, ये दोनों क्या है, हाफ हाफ टर्म है, दोनों को ऐड करेंगे तो हाफ प्लस हाफ क्या होता है 1, तो ये कितना हो गया 22/7 मल्टीप्लाई 40 का स्क्वायर, तो इसको 40 मल्टीप्लाई 40 लिख देंगे। सिमिलरली यहाँ पे आ जाओ, जो ये वाली टर्म है डोटेड वाली और ये डोटेड वाली, ये भी हाफ है ये भी हाफ है, दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस का 22/7 मल्टीप्लाई 30 का स्क्वायर, 30 मल्टीप्लाई 30। इतनी बात क्लियर हो गई, सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको फर्दर। आगे देखो क्या आएगा यहाँ पे, 106 मल्टीप्लाई 80 में से 60 गया 20, फिर प्लस में यहाँ पे 22/7 इस टर्म में भी है इस टर्म में भी है, तो दोनों से 22/7 क्या आ गया कॉमन, अंदर क्या आ गया 40 मल्टीप्लाई 40 कितना हो गया 1600, माइनस में 30 मल्टीप्लाई 30 कितना हो गया 900। आगे आ जाओ, 106 की 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 एज it is, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 212 आ गया, 2120। फिर प्लस में 22/7 मल्टीप्लाई 1600 में से 900 को सब्ट्रैक्ट किया तो कितना आ गया 700, 7 से इसको डिवाइड करो तो ऊपर आ गया 100, तो वैल्यू क्या आ गई हमारे पास 2120 प्लस में 2200, दोनों को ऐड करेंगे हम तो टोटल जो एरिया आ गया 4320 मीटर स्क्वायर। यूनिट मीटर में है तो एरिया मीटर स्क्वायर में आ जाएगा, और ये आ गया मेरा आंसर, जो टोटल एरिया होगा हमारा ब्लू कलर के रीजन का, मतलब ट्रैक का एरिया। क्लियर क्वेश्चन। चैनल को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए।